एक बहुत घरे जंगल में एक महात्मा अपनी कुटिया में रहा करते थे, वैं हमेशा तपस्या करते रहते थे, एक दिन जब वैं अपने ध्यान में खोई हुए थे, तो उनकी गोद में एक चूहा आगिरा, जो एक उड़ते हुए कववे की चौट से छूट गया था, महात् और चूहा अपनी जान बचा महात्मा की गोद में कूट पड़ा, महात्मा ने उसका बचाव करते हुए कहा, तो तुम बिल्ली से डरते हो, क्यों न तुम्हें बिल्ली ही बना दूँ, जाओ और बिल्ली बन जाओ, वाह, चूहा तो सचपुच बिल्ली बन गया, परंतु ब महात्मा के पास आ गई, ओ, तो अब तुम्हें कुट्टे से डर लगने लगा, अच्छा, तो जाओ तुम भी कुट्टा बन जाओ, कहने की देर थी, बिल्ली कुट्टे में परिवर्तित हो गई, परंतु क्या कुट्टा निडर हो सकता है, अब उसे शेर से डर लगने लग क्यों न तुम्हें शेर ही बना दूँ, कम से कम फिर तो तुम्हें किसी से डर नहीं लगेगा, और फिर सत्मुच्वेक कमजोर चूहा, देखते ही देखते एक शक्तिशाली शेर बन गया, परंतु महात्मा तो उसे आज भी शायद चूहा ही समझ रहे थे, शेर ने सोचा, जब तक महात्मा जिंदा रहेगा, मुझे भी अपना पुराना रूप याद आता रहेगा, इसे समाप्त करने में ही मेरी भलाई है, ना रहेगा पास, ना बजेगी पासुरी, इससे पहले कि शेर महात्मा पर हमला करे, महात्मा ने उसके मन के भाव पर लिये, और बोले, ज बताओ बच्चों, इससे तुम क्या समझे? भोजन देने वाले हाथों को कभी घायल नहीं करना चाहिए